सबके लिए कुछ ना कुछ उपाय किया गया है, सबके पास कुछ ऐसा है जिससे वो भविष्य का प्लान बना रहे हैं। हम पत्रकारों के पास कुछ भी नहीं है, ना वर्तमान की गारंटी ना भविष्य का प्लान है, तो सिर्फ एक आशा। और अगर इसमें एक नया शब्द जोड़ दें कि डिजिटल पत्रकारों का क्या हाल है, तो आप सोच भी नहीं सकते कि वो कैसे अपनी जिंदगी बिता रहे हैं। पिछले लॉकडाउन में जनता जंक्शन शुरू हुआ था, एक दिन भी घर पर नहीं थे हम, दिन भर घूमते थे, खबर दिखाते थे। लोगों के अनुसार इस बार का कोरोना का वेव बहुत भयावह है, लेकिन इस बार भी हम अपने घर पर एक दिन भी नहीं रुके हैं। दिन रात कहीं ना कहीं घूमते रहते हैं, खबरों के पीछे रहते हैं, आप तक कुछ पहुंचाते रहते हैं। बीच में आर्थिक स्थिति अच्छी हुई थी, विज्ञापन आने लगे थे, ऑफिस सही से चलने लगा था, लेकिन अब लॉकडाउन ने सब कुछ रोक दिया है। हमको नहीं पता कि ये वक्त सही है या गलत, क्योंकि सबका धंधा रुका हुआ है। लेकिन अगर हम लोग रुक गए तो एक सपना रुक जाएगा, जिस सपने में ये लिखा हुआ है कि बिहार के हर उस चीज को दिखाना है जो शायद कोई नहीं दिखाएगा। हर महीने हम डोनेशन का वीडियो बनाते थे, पिछले तीन महीना से वीडियो नहीं बनाए हैं क्योंकि सब कुछ सही चल रहा था। Facebook भी ठीक हो गया था, लेकिन अब सब पटरी से उतर गया है। इतना भर भी बचत नहीं है कि ऑफिस का रेंट दिया जा सके। और ऐसे में हमको याद आया जनता जंक्शन के दर्शकों का। सोचे कि कहते हैं एक बार आप लोगों से कि थोड़ा जोर लगा दीजिए मेरे लिए एक बार, जब ये लॉकडाउन बीत जाएगा फिर सब कुछ हम पटरी पर ले आएंगे, लेकिन अगर अभी साथ नहीं मिला तो बस यूं ही बिखर जाएंगे। आम दिनों में ज्यादा ट्रेवल नहीं करना पड़ता है, लेकिन अभी करना पड़ रहा है क्योंकि जगह जगह के अस्पतालों को जाकर दिखाना है, सरकार के द्वारा चलाए जा रहे कम्युनिटी किचन को दिखाना है, कितना जगह पर एम्बुलेंस मौजूद है कि नहीं इसको दिखाना है, और इसके अलावा तमाम चीजों का सच दिखाना है जो सरकार कभी दिखाती नहीं है। ऐसे वक्त में अगर सिर्फ ट्रेवलिंग का खर्चा भी निकल जाए तो बड़ी बात है, लेकिन अफसोस कि वो भी नहीं निकल पा रहा। हम यहां आकर अपना दुख नहीं रो रहे हैं, बस ये बता रहे हैं कि अभी किस चीज से जनता जंक्शन गुजर रहा है। क्योंकि अगर हम आपको आकर खबर बताते हैं, चिल्लाकर कहीं किसी का सच बता रहे होते हैं, तो आपको यह भी जानना चाहिए कि जनता जंक्शन के पीछे क्या चल रहा है। अभी ऐसा हो गया है कि जो लोग काम कर रहे हैं ऑफिस में ही सो जाते हैं, जाने का फुर्सत नहीं मिलता। कुछ लोग छुट्टी पर है, पप्पू भैया को कोरोना हो गया था जिसके चलते ऑफिस को बंद भी करना पड़ा। और ये सब आपको जानना जरूरी है क्योंकि जिस जनता जंक्शन को सलाखों पर बिठाकर आपने हमें यह बताया कि जनता के लिए पत्रकारिता करने पर जनता साथ देती है, वही जनता जंक्शन आपसे मदद मांगने आया है। हमारे पास दूसरा और कोई ऑप्शन नहीं है पैसे लेने के, और जिस दौर से हम गुजर रहे हैं, सैलरी तो छोड़िए, डिजिटल पत्रकार सही से खाना भी नहीं खा पा रहा है।
हाँ, लेकिन कैमरा और माइक के सामने चिल्लाने जरूर आता है हम लोगों को। हमें जो आता है हम कर रहे हैं। आपका सहयोग मिलेगा तो और बेहतर तरीके से कर पाएंगे। आपका सहयोग मिलेगा तो दिखा पाएंगे किशनगंज की उस अस्पताल की कहानी जहां इलाज नहीं हो रहा, भागलपुर की कहानी जहां इलाज होते होते रेप हो जा रहा है, गोपालगंज के अस्पताल की कहानी जहां पर्याप्त मात्रा में सुविधाएं उपलब्ध नहीं है। ये सब आसानी से नहीं हो जाता है, इन सब में पैसा लगता है। और अगर ये पैसा हम कहीं और से लाएंगे तो वहां के विधायक साहब, सांसद साहब, एमएलसी साहब खबर करने ही नहीं देंगे। तो मेरे पास बस आप लोग हैं जिसके सामने आकर हम सीधे तौर पर यह कहते हैं कि पैसा भेज दीजिए, नहीं तो काम रुक जाएगा। महीने के बीच में इसीलिए मांगना पड़ा क्योंकि अब स्थिति जर्जर हो चुकी है। ऐसा है कि अगर आपसे नहीं कहेंगे तो कुछ दिनों के लिए ठप हो जाएंगे। गुलामी करना आता नहीं है और जिस तरह से पत्रकारिता हमने पिछले कुछ दिनों में की है उसको देखते हुए कहीं और से फंड मिलना नामुमकिन है। इसीलिए जो हमारे पास है वो है हमारा ऑडियंस और आप हमारी ताकत है। देखिए अगर कुछ हो जाए तो हमारा भला हो जाएगा। एक बार जोर लगाइए जैसे पहले लगाया करते थे। अपने दोस्तों से ये वीडियो शेयर करिए। ऐसा कभी नहीं कहे हैं, आज कह रहे हैं। वक्त ठीक नहीं है। हम कुछ भी तब कर पाएंगे जब थोड़ा बहुत पैसा हमारे पास होगा। सबका धंधा रुका हुआ है तो एडवर्टाइजमेंट का कोई सवाल नहीं है, पैसा का कोई अन्य स्रोत नहीं है। कोशिश करिए और अगर ये वीडियो कोई डिजिटल पत्रकार देख रहा हो जिसका रीच ज्यादा हो तो शेयर कर देना दोस्त। बिहार के बहुत लोग दिल्ली में एज पत्रकार कार्यरत हैं, उनसे विशेष आग्रह रहेगा, उसी दिल्ली को छोड़कर इस बिहार को जवान करने आए थे हम, निराश मत करिएगा। शुक्रिया।